हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम अजीत सिसोदिया है और आप देख रहे हैं Live Project training. दोस्तों आज हम सीखने वाले हैं कि हम अगर हम Live Project पर काम कर रहे हैं और हमारे पास एक server मतलब कि एक स्पेस है, हमारा server पे थोड़ा सा स्पेस हमें पा, पास है, तो देखिए वहाँ कैसे काम करते हैं, डेटाबेस कैसे क्रिएट करते हैं। देखिए डैशबोर्ड है, डैशबोर्ड पर ये ऑप्शन आते हैं डेटाबेसेस का। तो पहला ऑप्शन है डेटाबेस mysql और phpmyadmin। तो देखिए यहाँ पर आपको मैं डेटाबेस मैनेजमेंट में जाऊंगा या वहाँ से क्लिक कर सकता था डैशबोर्ड से। तो सबसे पहले हमें क्या होता है, ऑप्शन पूछा जाता है कि डेटाबेस क्रिएट करने का। तो हम वहाँ पर डेटाबेस नेम हमसे पूछा जा रहा है और database user database user name और पासवर्ड, ये सारी चीज़ें हमसे पूछी जाएंगी। तो ये तीनों दे देता हूँ मैं और ओके कर देता हूँ। तो देखिए जैसे आपने सिंपल लोकल पर काम किया ना, जैम्प में काम करते थे वहाँ mysql आपको मिलता था, तो ठीक उसी तरह से यहाँ पर होता है। तो यहाँ भी आपको एक phpMyAdmin मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर ये हमें यहाँ पर क्या होगा, यहाँ DB database name, database DB user और डीबी होस्ट तीनों मिल गया है। तो शुरू में आप देख रहे होंगे नेम और डीबी यूजर, इसमें एक आईडी की तरह से जनरेट कर दिया है, एक आईडी हमें दो मिल गई। इसको आप नोट कर सकते हैं, रख सकते हैं। वैसे डेटाबेस यहाँ से कभी भी क्रिएट कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं। फिलहाल हम प्रैक्टिस मोड पर हैं, हमारी प्रैक्टिस चल रही है, तो हम इसे अब ये कि ये कनेक्ट हो रहा है, ये कनेक्ट हो रहा है डेटाबेस। तो इसके बाद आप मैनेज पर क्लिक करेंगे, तो मैनेज पर करेंगे तो आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पर phpMyAdmin और जो भी है नीचे पासवर्ड चेंज करना है तो जो भी है व्हाटएवर, तो हम यहाँ phpMyAdmin पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ से दोस्तों जैसे कि आपने, आप डरने की जरूरत नहीं अगर आप बिगिनर हैं, ये शुरू में थोड़ा डर लग जाता है, लेकिन ऐसे कुछ नहीं। जैसे आपने लोकल पर जैसे phpMyadmin में काम किया ना, ठीक उसी तरह से यहाँ पर कि यहाँ पर आप क्वेरी लिख के भी आप टेबल जनरेट कर सकते हैं, या फिर देखिए अब अभी हम आगे बहुत कुछ सीखेंगे, तो फिलहाल हम एक टेबल क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ हम डेटाबेस बनाएंगे और टेबल क्रिएट करेंगे और Live Project पर यही ट्रेनिंग है। मतलब हम ऐसे छोटी छोटी चीज़ें करेंगे ना, बेसिक जो आपको पता होनी चाहिए, जो बिगनर्स लेवल पर नहीं पता होते हैं, हम डर जाते हैं। अगर आप ये सीरीज मेरी देखते रहेंगे, मैं धीरे धीरे वीडियो बनाता रहूँगा, तो कह सकते हैं कि आप इतना कॉन्फिडेंस तो आपके अंदर आ ही जाएगा कि हाँ भाई हमने लाइव जो है Live Project पर हमने काम किया। तो आगे हम काफ़ी चीज़ें देखेंगे php वगैरह में। तो ये मैं एक टेबल क्रिएट कर लेता हूँ, ये मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो आपको इसका मतलब mysql का बेसिक आता है और php का बेसिक आता है और HTML और CSS ये इन सब का बेसिक आता है। तो हम उसी के आगे बढ़ेंगे, उसी को देखते हुए आगे हम ये भी देखेंगे किस तरह से हमें लारावेल हो गया और ये छोटी मोटी साइट होगी वर्डप्रेस की, अगर हम यहाँ उसको हो, होस्टिंग होस्ट करें अगर, तो वो यहाँ काम करेंगे नहीं करेंगे, क्योंकि हमें स्पेस तो इसमें बहुत कम मिला हुआ है।
तो देखेंगे वो आगे चलकर, फिलहाल तो हमारा काम चल ही रहा है। तो दोस्तों ये वो चीज़ बता रहा हूँ मैं आपको कि आप फ्री में आपको एक server मिल जाता है। जैसे कि आपने देखा होगा, आपसे कोई पूछेगा भी आप आ, server आ, आपने server पर काम किया तो आप भी कह सकते हैं हाँ मेरा server एक, चाहे फ्री का हो उससे क्या फ़र्क पड़ता है। आपने एक server क्रिएट, server पर एक जगह मिल गई आपको, ये कह सकते हैं server पर एक जगह मिल गई, एक स्पेस मिल गया है server पर, जहाँ पर आप अपनी वेबसाइट को होस्ट कर सकते हैं, ठीक है, और लाइव जो है काम कर सकते हैं और उसमें इम्प्लीमेंटेशन कर सकते हैं, इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, चेंजेस कर सकते हैं। तो यहाँ आ, आप इतना बेसिक तो आप इस वीडियो तक समझ गए होंगे, ठीक है। ये हमने एक table बना लिया, तो आप table हमने एक प्राइमरी कीज में यूज किया, हमने एक एक कॉलम में हमने प्राइमरी की लगाई है। तो यहाँ देखिए अभी प्रोसेस चला नहीं था, हमने क्लिक कर दिया इसलिए वो एरर आ रही है, डरने की कोई बात नहीं है क्योंकि अभी प्रोसेस चल रहा था और मैंने दूसरा ऑप्शन उसको दे दिया है क्लिक करके, वो अभी इसलिए एरर दिखा रहा है। देखिए हमारे जो यूजर table है वो हमारी क्रिएट हो चुके हैं, तो हम देख लेंगे उसमें कुछ डेटा डाल के, उसके बाद हम इसी तरह से आगे आने वाले वीडियोस में काम करेंगे कि किस तरह से हम mysql डेटाबेस को लेकर आएंगे और ये लाइव सारा काम लाइव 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 में होगा, ठीक है, सारा काम लाइव होगा कि किस तरह से डेटा को हम हम table से निकालेंगे और किस तरह से हम उसका यूज कर सकते हैं या फिर हम इंसर्ट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, सारी चीज़ें हम आने वाले वीडियोस में देखेंगे। तो यहाँ हम एक दो डेटा, एक डेटा फिल कर लेते हैं ताकि हमें थोड़ा पता चल जाए, आइडिया हो जाए कि डेटा इसमें एंटर हो रहा है नहीं हो रहा है। तो ये हम, तो दोस्तों इसमें अगर आप बिगनर हैं तो ये वीडियो ज़रूर देखें, छोटे छोटे वीडियो बनाऊंगा बहुत बेसिक पर, और कुछ वीडियो बनाकर और हम आगे देखेंगे गिट का भी यूज करेंगे इसमें। तो ये सारे टूल्स मैं आपको सिखाऊंगा। जैसे Live Project पर काम होता है, आप कंपनीज वगैरह में जाएंगे तो इनकी आपको रिक्वायरमेंट होगी, ये आपको आपसे पूछा जाएगा, तो ये टूल्स छोटे छोटे पता होने चाहिए, तो इससे कॉन्फिडेंस बढ़ता है। तो मेरे हिसाब से अगर आप कोडिंग कर रहे हैं वो ठीक है, आप प्रैक्टिस करते जाइएगा अगर बिगनर है तो, लेकिन साइड में आप ये चीज़ें पाँच पाँच मिनट जरूर देखिएगा, यानी करके देखिएगा, तो आप समझ लीजिएगा आपको प्लस, ये प्लस पॉइंट होता जाएगा आपका, तो आपको यहाँ से भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हमने एंटर कर लिया डेटा अपना और नेक्स्ट वीडियो में हम देखने वाले हैं कुछ छोटे छोटे मिनी प्रोजेक्ट बनाने की कोशिश करेंगे। तो ये रहा आपका Live Project training का वीडियो फिफ्थ। तो thank you दोस्तों, अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि हमें मोटिवेशन मिले और मैं वीडियोज़ आगे बनाना बंद ना करूं और चलता रहूं आगे, इसी तरह से हम चलते रहें। और।